गुड मॉर्निंग बच्चों। तो हमने पिछले क्लास में देखा था कि पतंग किस प्रकार गुब्बारे को मांझा बनाने का तरीका बताती है, मांझा कैसे बनता है और वो कितनी तेज़ होती है, तो वह कितनी धार होती है और वह किस तरह दूसरों को, दूसरों के धागे को काट सकती है। अब हम लोग देखेंगे आगे। हाँ हाँ हाँ, क्या तुम नहीं जानती कि किसी धागे को काटने के लिए दोनों धागों को तना हुआ होना चाहिए? मेरे धागे की तरह लटका हुआ नहीं। मेरी पूंछ कटी हो आ, कटी कटी ही सही, पर तुम उसका बाल भी बांका नहीं कर पाओगी, क्योंकि वह तो हवा में झूल रही है। गुब्बारे ने हंसकर अपना मुँह खोला। अब देखिएगा आगे। पतंग चिढ़ कर बोली, तुम्हें भी ज़्यादा डींग मारने की ज़रूरत नहीं है। जब तुम्हारी हवा निकल जाएगी तो तुम भी भीगी बिल्ली बन जाओगी। गुब्बारा हंसकर बोला, बहन, हम दोनों ही हवा पर निर्भर हैं। फ़र्क सिर्फ इतना है कि मेरे भीतर भरी गैस चारों ओर की हवा से हल्की है, इसलिए मैं हवा में वैसा ही तैर रहा हूँ जैसा पानी में, पानी से हल्की चीज़ पानी में तैरती, तैरने लगती है। पर तुम्हारे उड़ने के लिए भी हवा ही तुम्हारी मदद करती है। अब आगे यहाँ पर देखिए, पतंग अभी भी हार मारने के लिए तैयार नहीं थी। बोली, मैं कैसे विश्वास करूँ कि मुझे हवा उड़ाती है? मुझे तो वह डोर उड़ाती है जिसके सहारे मैं बंधी हूँ। उसका दूसरा सिरा तो नीचे खड़े संदीप के हाथ में है और झटके दे दे कर मुझे उड़ा रहा है। गुब्बारा मुस्कुराता हुआ बोला, पर क्या तुम्हें पता है कि संदीप के झटके देने पर क्या होता है? हवा में हल्के हल्के और भारी दबाव के दो क्षेत्र बन जाते हैं, जिसके कारण तुम्हें उड़ना उड़ान लेने में मदद मिलती है। यह सुनकर पतंग सोच में पड़ गई। गुब्बारा फिर बोला, और जब तक डोर का सवाल, जहाँ तक डोर का सवाल है, हम दोनों ही डोर से बंधे हैं। हम दोनों का उद्देश्य भी एक ही है, बच्चों को खुश करना। रंग बिरंगी पतंग और हवा या गैस से भरे रंग बिरंग, रंगीन गोल मटोल गुब्बारे बच्चों को समान रूप से भाते हैं। पतंग बोली, हाँ गुब्बारे भाई, तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो। मुझे समझ आ गया कि मुझे समझ आ गया है कि मैं गलत थी। फिर दोनों खुश होकर आसमान में उड़ने लगे और हंस हंस कर बातें करने लगे। तो हम लोग आ, इस चैप्टर से यही सीखते हैं कि हमें अपने किसी भी चीज़ पर घमंड नहीं करना चाहिए, क्योंकि हम सभी एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।